नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज हम बात करेंगे MBBS fees stracure के बारे में। छत्तीसगढ़ की प्राइवेट और गवर्नमेंट कॉलेजेस का क्या फीस स्ट्रक्चर है उसके बारे में आपको डिटेल में बताएंगे। दोस्तों, छत्तीसगढ़ में गवर्नमेंट की 5 मेडिकल कॉलेज है और प्राइवेट कई सारी कॉलेजेस है, लेकिन गवर्नमेंट की जो कॉलेज है उसकी फ़ीस फिक्स रहती है, कभी कभार वो इंक्रीज भी रहती है। लेकिन हमने आपको जो स्क्रीन पर मेडिकल की कुछ ट्यूशन्स के जो लिस्ट दी हुई हो आप देख सकते हैं। जैसे जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज हो गई रायपुर की, बिलासपुर की कॉलेज हो गई, तो उनकी अगर फ़ीस की बात करें तो 14,000 के करीब रहती है, जैसे 40,000 के करीब रहती है, जिनमें हॉस्टल चार्ज है वो इंक्लूड नहीं है, वो आपको अलग से देना पड़ेगा। जिनमें एक्स्ट्रा फीस की बात करें तो वो 10,000 है, यानी कि 10,000 जो है वो आपको एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। अगर आप गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज से MBBS करना चाहते हैं तो हर साल I think 16 तक आपको फ़ीस लग सकता है। अब बात करते हैं प्राइवेट इंस्टीट्यूट है जो उनका क्या फ़ीस स्ट्रक्चर रहता है उनके बारे में अगर बात करें तो जो छत्तीसगढ़ के कैंडिडेट है उनके लिए अलग रहता है और मैनेजमेंट जो कोटा से के लिए अलग रहता है और जो NRI candidate है उनके लिए अलग फ़ीस रहती है। जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं जो फ़ीस के बारे में हमने पूरी जानकारी आपको स्क्रीन पर दिखाई हुई है। और दोस्तों, अगर आपको एक बात बता दें तो अगर आप प्राइवेट इंस्टीट्यूट से अगर आप MBBS करना चाहते तो अच्छी खासी आपको फ़ीस देनी पड़ती है। दोस्तों, इससे बेटर है कि अगर आप गवर्नमेंट की तैयारी कर रहे हैं और गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज से करना चाहते हैं तो आपको कम स्कोर पर सीटें मिल जाती है और काफ़ी कम फीस में भी आप MBBS कर सकते हैं।